हेलो दोस्तों सागत है आपका हमारे यट्यूब चनल पर तो गाइस क्या आप जब भी किसी अपने गैलरे से किसी फोटो को रिकवर करने जा रहे हैं या फिर देखने जा रहे हैं तो इस प्रकार का उप्शन आ रहा है फेलर टू लोड फोटो तो कैसे आप इसे ठीक कर सकते हैं इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं तो वीडियो में बने रहे हैं वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो गाइसे कब होता है जब आप अपने फाइल मेनेजर से जाकर किसी photo को delete कर देते हैं अगर आप file manager से जाकर किसी photo को delete करेंगे तो इस प्रकार की problem आती है और यहाँ पर photo open नहीं होता है तो इसे ठीक करने के लिए आपको क्या करना है सबसे पर ले play store को open करना है फिर आपको अपनी इस logo पे मतलब कि इपनी profile पे क्लिक करना है फिर manage app and device पे क्लिक कर देना है जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पर देखिए all apps up to date यहाँ पर मेरे सभी apps अपडेट हैं आप यहाँ पर चेक करना कि आपके app अपडेट हैं कि नहीं है अगर अपडेट नहीं रहेंगे तो यहाँ पर क्लिक करके आप उसे देख सकते हैं और अपडेट भी कर सकते हैं तो अगर आपने अपडेट नहीं कि है तो गूगल फोटो को या फिर इस गैलरी को अपडेट कर लेना अपडेट करने के बाद क्या करना है अपने फाइल मनेजर में जाना है और फाइल मनेजर में जाने के बा पर show होगा आप इस photo को वापस ला सकते हैं तो इसे यहाँ हम से फॉट कर लेना जैसे delete करने के लिए करते हैं फिर आपको recover पर click करके recover कर देना है photo वापस आ जाएगा तो यहाँ पर हम चलते हैं phone में और हम आपको दिखाते हैं देखिए यह photo था जो हम वापस लाए अगर आपके phone में इस प्रकार का option नहीं है recently deleted का तो फिर आपको बैक आना है और अपने gallery को open करना है open करने के बाद आपको album पे click करना है फिर आपको यहाँ पर भी एक option नहीं लेगा recently deleted तो गाईस आपको इस पे click कर देना है click करने के बाद जो photo delete हुआ रहेगा यहाँ पर भी so होगा आपको इस photo पे click करना है एक बार नहीं आप उसे type किये रहेंगे फिलेक्ट हो जाएगा फिर आपको restore पे click करना है और फिर restore photo पे click कर देना है जैसे इतना आप कर लेंगे restore हो जाएगा वापस आजाएगा अगर आपके पास बहुत photo हैं तो आप उसे एक photo को फिलेक्ट करके markal लगा सकते हैं आपको उपर option मिल जाएगा thank you